कि नमस्कार दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल साइंस ग्रूप बलवंत पे और हम पढ़ने वाले एलेक्टर की ठोरी जिसके इंदर आज का सेप्टर हमारा रहेगा सेल यानि हमने पिछे किया था प्राइमरी सेल के बारे इंपढ़ना स्टार्ट क्योंकि यहां से कुछा ही जाएगा और 101 पूछा जाएगा क्योंकि हर चेप्टर से एक दो एक दो एक दो क्यों पूछे जाएंगे अगर से आता है तो हमारे साथ बने रही है आपने देखा भी होगा जिस तरिक्के से आपारे वीडियो जो पिछे बनाई है रेगुलर सीरीज चल रही है कुछ कहते हैं टोपिक डाल दो टोपिक डालने का कोई मतलब नहीं है ठीक है क्योंकि मैं पढ़ाता हूं उसका लिंक पहली वीडियो से लेके लास्ट वीडियो तक चलेगा क्योंकि आप पहले से पढ़के आये हो तो बहुत बढ़ी है बात है क्योंकि बार बार वो चीज यह बताई नहीं जाती पताने पर वीडियो बहुत लंबी हो जाती है वेसे अपने वीडियो थोड़ी लंबी रहती है कोई कहता है गंटे की डाल दो दो गंटे से कम नहीं रहेगी इससे ज्यादा कभी डेड़ गं लो अपने स्टार्ट किया है तो वीडियो लंबी चली जाती है गंटे से उपर वागी गंटे की तो मिनिमम रहती है ठीक है आप हमारे साथ बने रहे यह आपको लगना है आपको जीएसो लगना है या आप कोई और एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं जो लेक्टरिकल से समंदित है तो वह आपके लिए मोस्ट इंपर्टेंट रहने वाला है क्योंकि सत्तर नंबर की ठोरी पुछी जाएगी सो में से तो आपका जो स्लेक्शन है वह अधारित हो जाता है इस ठोरी की ऊपर ठीक है ना वीडियो को जादा जादा लाइक करें कोमेंट करें like और comment और share करने की कोशिश करें like करोगे comment करोगे इससे हमें पता चलता है हमारी जो पढ़ाने का तरिक है आपको समझ में आ रहा है बेस्ट है किस परकार से है तो इस चीज़ें आपकरते रहा करो हमें अनर्जी मिलती है ठीक है like से हमें मजा आता है तो दोनोंव चीज पड़ रहा है थे सेल, क्या पड़ रहा है थे सेल के बारे में हमारा टोपिक था इसल में Ratio यानी सेल क्या होता इसके बारे मैंने बता दिया था याै एक एक यूकती जो रसायनी कुर्जा को विदूतॉड उर्जा में करके आप मतलब क्या करती है विदुतु च्अमें करते हैं जो हमें प्रियोग में लाई जा सकती है जो हमें की लात t असरी पंक्खा चला सकते हैं ठीक अफेन वगदर चला सकते हैं या बेटरीगा सकते हैं इस परकार की काम सेल के दफ़ारा किया जाते हैं ठीकए डाइनमो वगदर चारजिंग डिसचारजिंग सारे गर लेंगी और हमारा till टोपिक材ल डिट चल रहा था प्राइमरी प्राइमरी को फजी आनि अप्राथमिख सेल कों से होते प्राकन एक इतलमा सेहा वह उतें इसके बाएब डिस्चार जोने के बाद दोबारा छार्ज मतलव के नहीं होते हिनको फिंकन रहोंगे जैसे आपने रिमोट वगेरा में डाले होगी या आपने आपके मोबायल के इंदर होगा इंदर सेकेंडरी होता है ति यह अपने गड़ी यहां पर हो जब तक मैं पढ़ा रहा हूं ठीक ना बस और पढ़ाना आप पर यह है आज हम पढ़ाएंगे डैनी क्या पढ़ेंगे डैनील सेल पढ़ने वाले हैं डैनील सेल सारे प्रात्मिक दुविक खतम करने की सोचेंगे डैनील साल कितना प्यारा सेट डेनी डेनी तो जानते हैं इसकी सब कुछ बाद कर लें हम । यहांनि इसकी जो है कि तेको साथ साथ में लिखा देता हूं खोज किशने की ते अविप्र तो कि अविस्कार क्या होता है बताइए तो अविस्कार किया था और किसने किया था डेनियल नंबक विग्यानिक ने किया था ठीक ना डेनियल आपको पता है और दीर दीर धीर अप बहुत कुछ सीख जाते हो इसका प्रयोग किया साला में सद्री इस इस और प्रियोग क्या जाता है do embar force are muscle project यह होती है começo का इमफ का एक पाइंट एक वॉल्ट होताeton क्या होता है यह बाते हमने पीछे समझ लिए इसका आंत्रिक प्रतिरोध की बात करें सारी बाते मैं कर दूंगा और डाइग्राम बना के भी समझाएंगे आंत्रिक प्रतिरोध कितना होता है तो वो होता है दो ओम से 6 ओम तक आतरीक प्रतिरोध भी समझाएंगे आपको आप मेरे साथ बने रही है वस कुछ चीज़ें यहां समझ में नहीं आते तो बाद में करवाई जाती है यह नहीं करवाई नहीं जाएगा इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइ इसमें प्रियोग किया जाता है ठीक है और इसमें एक वी दुर्वक के नाम से यानि डी पोलराइजर के रूप में अच्टू एस ओ फोर का प्रियोग किया जाता है अच्टू आसो फोर का क्लियर है यह होगा आपका डेनियल सेल हुर्णेमोटे मोटी हो गया खतम देखो अ देखो रेदेखो इतर तो देखो कि यह बना दिया मैंने आपका सैल बहुत अच्छा साल बनाने की कोशिस करेंगे ठीक है देखो क्योंकि मैं यहां पर क्या ले सकता था आप बताओ जी शिद्धा का सिद्धा मैं चितर लेके आ सकता था हंजी लेकि आ सकते थे क्योंकि मेरे पार डिजिटल बॉर्ड है नेट है गुगल है उसे डाउनलोड करता और आपको शिद्धा दिखा देता लेकिन वह मज़ा नहीं पर उता है ना तो उस चीज को आप असानी से सीख पाते हों यह हो गया ऐसे देखो शेल बनाए गया आपके मैं बना रहा हूं तु तुम्हारे बनाने में क्या जाता है कि मैं अधिया से लोग से कोई चितरकारी नहीं कर रहा हूं आपके जो योग्या है है वहीं चितरकारी यहां पर की जाती है देखो इसको इससे कर लेना थोड़ा से आपको क्या हो जाएगा क्लेरिफाइब हो जाएगा भी यह है क्या यहां से क्यूशन क्या आएंगे वो तुम्हें बताऊंगा यह आपको लेकिन उससे पहले कुछ और चीज़ें भी कलियर कर लेनी चाहिए आपको यह हो गया जी क्या हो गया बना होगा आप साथ में जितना बना पाऊगे उतना बनाने की कोषिस करें मैं फिर कहता हुँ ठीक डाइगराम फिर आपके काम कहा आएगे वो हो आपके वह डाइगराम कभी काम नहीं आएंगे जो यहां पर मैं आपको नेट से डाउनलोड करके दिखा देता हूं यह आप बना सकते हो कि यह हुए चड़ इसके अंदर मैं दो परकार के अमल लेता हूं कि एक तो मैंने ले लिया यहां पर हैं कि दो परकार के गोल लेता हूं मैं ठीक है ना एक ले लिया मैंने यहां पर और दूसरा मैंने ले लिया कि यहां पर कि इस के बारे में मैं बोलूंगा ता सब कुछ समझ में आ जाएगा लेकिन आप दे रहे दे रहे ना कोई चीज को इतना गयराई से समझने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा अब देखो आप अब आपको इस के बारे में अच्छे से में बता देता हूं यह है आपका डेनी इंसल देखो डेनी जैसा दिखाए रहा है यह जो रोड है ना रोड यह किसका काम करेगी नेगिटिव का काम करेगी यानि नेगिटिव टर्मिनल का काम करेगी नेगिटिव इलेक्ट्रोड का काम करेगी ठीक ना आपसे पुछा जाएगा और सारी बातें पुछी जाएगी नेगिटिव इलेक्ट्रोड यानि आप को कि प्रहते जाना यह क्या है तो यह नेगेटिव वाला और इसको हम लेते हैं पोजिटिव यह पूरा होता यह से उप्र मतलब बना हुआ यह निहीं भी सोलाव भना अब और Palm imperative कि अंपनेचे इसका ग्ट्टिव देखाई तो क्रिस्टल होते हैं समझना है तो दीरे दीरे टाइम लगेगा बस ठीक है क्रिस्टल होते हैं यह क्या होता है जी यह बताइए तो यह आपका है कोपर सिलफेट का गोल ठीकर ऊपर वाले क्रिस्टल यह क्या गोल यह क्या है जो क्रिस्टल करता इस का काम करता है जो यह क्यो क्यों के ग्लॉटा इलेक्ट्रो लइट का कीश्टी न सबस्त सकेle कि यह क्या है फिर तो आपको यह है अच टू आस ओ फॉर समझने के लिए वेट करें ठीक ना वी दुर्वक का काम करता है यह क्या करता है वी दुर्वक यानि डी पोलराइजर का काम करता है ठीक है यह बरतन यह जो आपने बनाए यह क्या जी तो आप कहे दो कांच का चिद्र युक्त और चिद्र युक्त बरतन है सारी बात समझा दूंगा मैं और यह क्या जी तो यह सेम का सेम है तो इससे क्या निकलेगी इससे तो निकलेगी आपकी नेगिटिव वाली यह कैसे और इससे कौन से निकलेगी यह वाला पोजिटिव है इसका पूरा का पूरा य किसका जी तो आपको जी वोल्टामेटर जो है वो किसे बना होता है तो वो कांच से बना होता है कि यह था इससे जाद आपको कुछ नहीं पुछा जाएगा इस सेल में यह सबसे बड़ी बात जो थी वह यह थी और क्या क्या है इससे क्या क्यूशन पुछे जा सकते हैं देखो यहां पर क्या होगा एक बरतन लिया जाता है बरतन की अंदर क्या है एक बरतन फिट कर दिया जाता है एक कांच का बरतन लिया जाता है उस बरतन अंदर वाले बरतन के अंदर क्या डाला जाता है अच्टू असफोर या होता है copper sulphate टीका ना उपर जो है वो खांचे बना दिये जाते जिसके अंदर ね जिसके अंदर क्या होगा जिसके अंदर आपका copper sulphate क elder crystal base media चोटे-चोटे टुकडेhot आप क्रोते हैं तो इसके अंदर नाल दिया जाते हैं यह जो copper sulphate वो किसका काम करता है यहीं सेम का सेम गोल डाल जाता है यहांपर क्रिस्टल के शूरा में यह यह लिक्विड के फूम में यहां डाल दिया जाते हैं ठीक है ना तो दोनों चीज़ों यह जिंक की एक छड़ जाती है जो किसकी काम करती है तो आप लिखे लो एनोड क्या होता है तो एनोड का काम तो करता है आपका जिंक यानि जस्ता देखलू उसके अंदर के थोड़ का काम कौन करता है यहां पर यही चीज़ पूछी जाएगे आप से सबसे क्रिष्टल जो है क्रिष्टल का मतलव चोटे चोटे टुकडे बना दिये जाते पेस्ट बना के इसको पूरा पहाड करके ठीक है और आप से पुछे एलेक्ट्रोलाइट कौन सा यह है वी दुरवक का कौन सा काम करता है यही बाते सारी कांच का बरतन लेते हैं उसके अंदर ऐसके चोटा सा कांच का बरतनों डालते हैं उसकी चारों और कोफर सलफेट वर देते हैं उसके अंदर हैच टुँएस ओस जिंग किछट डालते इस प्रकार की थोरी लिखी हुए मिलेगी लेकिन वो चीजये याद नहीं करनी है जिसके अंदर न ओर का काम तो कोपर ना साल तो होता है बुलूले उठते हैं यहां पे तो वह क्या है दिक्कत होनी शुरूर हो जाती है और यह क्या है जिंक एक है चालक की तरह कामकरदेगी इसलिए उस हाइड्रोजन के खतम करने के लिए डाल दिया जाता है यानि जो अनको को खतम करता याने धुर्विकरण के लिए को खतम करता है दोस्को उसको हम क्या कहते हैं we दुरुवक कहते है डी पोलराइजर बोलते हैं ठीक ना तो वो क्या है अच्पफो इस दो इसे लिए बात और इसके अंदर किसका इलेक्ट्रोलाइट कौन सा प्रियों गोता है और इसको काप्पा लेक्षिट बोलते हैं थेक 화 और इसको सल्फियूरीं एड कैसे इड बोलते हैंं सल्फियूरी के ॅ है आपको जहां से आपके मूस्ट पिशुक्स लियर हो जाएंगे थीक है वीडियो को लाएक कर दिया कोमेंट तो करना बिल्कूल बहुत लाइक बुड़ा बढेक नहीं क्या तो तक लाइक कर देया और वीडियो को देक्ति आप लाइक तक दिया कर नहीं क्यों नहीं करते और या थोड़ा सा लाइक है टेमने कि एक बार दबा दिया अगरों बस दो बार ने एक बार दबा दिया अगरों अपना काम हो जाएगा कोमेंट करके भी बता दिया करो दूसरा सेल जो आपका है वो है लेक लांची सेल लांसी इसको चारिये सेल भी कहा जाता है क्यों कहा जाता है बात करेंगे चारिये सेल एलकलाइन सेल भी कहा जाता है ठीक है चारिये सेल भी कहा जाता है और इसका जो EMF होता है वो होता है एक पॉइंट चार शह कितना होता है चार सभी और इसका जो आंत्रिक परत्य रोग वो होता है एक होम इस ऑसा आंत्रिक परती रेख गए हैं एक होमे कर पांस हों तक इसका नर्टिक परती जो समझाँ हऊँ है यह उपयोग कहा से पूछ मैए उपयोग करें आपSchal किया जाता है कि उसना आप से पुछ ले अजिए केया आभे लाओ करता है के तो उपयोग इसको किया जाता है जहाँ पर कर मान लोग कर सब्सक्रेंद हो इस बीदूत किस दार意 अ कि आप से अपता हो आप वहां पर इसका जैसे विदूत गंटी तो फोन इस परकार की किया है जहां पर मतलों रुक रुक कर प्रियोग किया जाता है रुक रुक कर क्या किया जाता है रुक रुक कर प्रियोग किया जाता है वो क्या होता है आपका लेकलांची सेल होता है ठीक ना लेकलांची सेल होता है अधिक है आप से पूछ लेगा मालो क्या पुछेगा अधिक रुक कि है नोडब होता है उसको कई सेल कर सकते हैं कज सकते बना होता है के थोड़ जो है वो क्या है जिंक का बना होगा के थोड़ किसका बना होगा जिंक का तो ज्यादा तर किस दातु का प्रियोग आपका किस दातु का प्रियोग के थोड़ की रूप में किया जाता है तो आपका आनसों रहता है जिंक का के थोड़ के रूप में किया जाता है कि वोल्टामेटर किस्से बना होता है यह पूछ लिया जाए आपसे ठीक ना यानि बरतन जो हो किस्से बना होता है तो कांच का बना होता है बरतन किसका बना होता है कांच का कि यह सही कर लेना थोड़ा से भई यह कोपर का बना होता है इसका बर्तन किस्से बना होता है कोपर का बना होता है याद रखना थूड़ा सा गल्थ हो गया थोड़ी सी किससे बना होता है कांच का बना होता है यह चीजे ज्यादा मतलब समझने वाली है नहीं इनको आपको लिखना है याद करना है याद करने वाली चीजी है ठीक ना ट्रिक बनानी है ट्रिक बनानी है त वॉल्टामेटर जो है कांच का बना होता है किसका बना होता है कांच का इलेक्ट्रो लाइट कुन सा होता है most important बात यह है इलेक्ट्रो लाइट किसका बना होता है तो इलेक्ट्रो लाइट जो होता है इसके अंदर एलेक्ट्र Лाइट का प्रियोग होता है औरकलो राइड का किसका अमोनिया रोराइड का कि इस अब हको कि अद्र चुअह ऩूर वक को यानी दुर्वन के रिया को जो दूरवी करना उसके रिया उतम करने के लिए प्रियोग किया जाता है अच्टू इन आफनेbook कि इखनेख यह जाता है मह इसका डैज़ाम बना के समझेडे आप आगे करके देख ले ना डाईज़ाम को यह बना लिया यह बना लिया सेल आपका इस सेल के अंदर आपको क्या डालना है देखू कि यह हो गया सेल कि यह वोल्टामेटर है लिख लो वोल्टामेटर और फिर बताते तो हम दोबारा लिखने का यह मतलब क्या बनता है जी मेटर मतलब यह किसका बना होता है कांच का बना होता है किसका बना होता है कांच का बना होता है ठीक है ना लिखते जाओ वापस ठीक है यह क्या है जी तो इसको भी लिख लो आप दोनों य इसके अंदर भी छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छिदर होते हैं क्यों होते हैं और इस चिदर के अंदर यानि जो चिदर युक्त बरतन के अंदर क्या भर दिया जाता है तो इस बरतन के ऊक्सार्ड ठीक है एक निस डाइयोक्साइड लिखाओ फिकना दो है ओक्सिज तो लिख दे और इसके अंदर किसके कारबन की छटड डाले जाती यह याद रहना इत अब कारबन की छटड नीचे टच नहीं करनी है और ये कार्बन की छड़ क्या काम करेगी जी तो ये काम करेगी तभी तो इसको बनाया है कार्बन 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 कि कि कार्बन की छड़ होगी किसकी छड़ा ये कार्बन की छड़ है ठीक है जो काम करती है पोजिटिव टर्मिनल यानि एनोड की तरह है दूसरी छड़ोर बना लेते हैं जी बनाने लग गए ठीक है ना पहले इसके इंदर पहले भी धुरुवक बर देते हैं ना भी धुरुवक मजाएगा मैगनीज डायोकसाइड भर दिया मैगनीज डायोकसाइड भर दिया मैगनीज डायोकसाइड भर दिया बार भी बर देते हैं कुछ ठीक है ना बार भी बर देते हैं इसके अंदर क्या बरें जी ये जो नीला नीला दिखाई दे रहा है ये क्या है तो ये आपका ये तो है उसस पहले एक तरोड बना लेता हूं, मैं छोटा सा यह डाल दी एक औरे छड़ यानि इसके अंदर दो छड़ डाली जाती है इस छड़ को नाम दे दिया negative यानि इकिसकी छड़ा जी यह जिंक-की छड़ा है जो किसकी यहीं तो बात थी जिसको याद करना था बस आपका कम हो गया सरिय तो बात हैं थी तो तो बातें की रसाइनिक रिया याद करने की जुरूर तोनियां अपको है रहतना डिफ स्था जाएगा और पुछ है नंतल जाएगा तो तो कि इतने डिप ऊपर खतरनाक वाले डीप जहां पर जरूर्ट होगे वहां पर आपने आप पढ़ा दूँगा रसायनिक क्रीया आपको नहीं पढ़ने इसकी तो यह डाल दिया आपने जो लीना नीला डाला गया है वो है अनचे फोर सी अल अमोनिया कलोराइड ठीक है जो क्या है तो वो है इलेक्ट्रो लाइट ठीक है हो जाएगा तो यह हो गया आपका सेल यह क्या हो गया इस सेल को कहते हैं इस सेल को क्या कहते हैं इसको कहते हैं लैक्लांसी सेल कहते हैं क्या कहते हैं लैक्लांसी सेल कहते हैं याद करने वाली बात याद करना पड़ेगा क्योंकि यह तो नंबर है आंतरिक प्रतिरोद एक से पांच होम होता है रुक रुक कर जहां प्रियोग किया जाता है वो लैंक लांग्ची से लोता है ठीक ना विदूत गंटी फोन वगेरा या टेलीफोन खिलोने वगेरा के के थोड की तरह काम करती है कार्बन पोजीटिव की तरह काम करता है यानि इसको हम कहते है कार्बन किचट जिसको हम एनोड कहते है इसके अंदर एक कांच का छिद्र युक्त बर्तन होता है, कांच का छिद्र युक्त बर्तन है, बर्तन है जिसके अंदर वी दुरुवक यानि दुरुवी किरन किरिया को रोकने के लिए मैगनीज डाइयोकसाइड डाला जाता है, इलेक्ट्रो लाइट गुरू में अनच 4CL यानि इलेक्ट्रो अमोनिया कलोराइड प्रियोग किया जाता है वोल्टामिटर कांच का बना होता है यही बातें याद करनी थी बाकी कुछ भी नहीं है इसके अंदर यह छोटी-छोटी बातें आपके लिए बहुत बढ़िया बा प्रियास्ट में आप एक टेबल बनाएंगे जिसके अंदर आपको बताया जाएगा भी आपसे क्या पुछा जाता है सेल से ज्यादा चीज़े पुछे वाने वाली आप टेबल से भी याद कर सकते हो ड्राइस सेल यानि सुस्क सेल और यह सेल तो सबने देखा भी होगा वो तो नहीं देखा होगा अपने मालो सुस्क सेल देखा होगा अपने गरों में बेटरी देखी बोलो जी देखी ठीक ना बेटरी नहीं देखी नहीं देखी सेल देखा देखा जी आपने रिमोट का सेल देखा नहीं देख्था तो मैं दिखा देता हुआ यह वाला से दिखा दे रहाएं यह वाला सेल है जब इसको तोड़ेंगे जो जो चीजे निकलेगी वही पड़नी है यह वाला सेल है देखो इसके उपर लिखा भी हुआ है कि एक पॉइंट पांच वोल्ट जिंक कार्बन बेटरी यूज विदिन अठारा मंत ओफ मैनुफेक्चरिंग डेट सारी चीजे लिखिये देखो तो यह है वह आपकी जिसका नाम हम ले रहे थे कलियर है कि आज हम पड़ेंगे सुस्क सेल सुस्क सेल में क्या होता है जी ठीक है न लबनाद बनाए गया नहीं यह सेम का सेम सेल है याद उसी को करने देखो इमफ कितना बताया था एक पॉइंट पांच वोल्ट था जी उस पे लिखा हुआ देखो ठीक है इस पर लिखा हुआ है देख लेना इसको क्या कहते हैं फिर दोबारा बता देता हूं इसके उपर ही लिखा था ना कार्बन है जिंक सेल कहते हैं इसको सेल कहते हैं सारी बाते लिखिए सेल खोल के देख लेना सेल कहते हैं ठीक है न और इसके अंदर क्या बढ़ा होत होते हैं जी इलेक्ट्रोड होते हैं तो इलेक्ट्रोल जो होते हैं इलेक्ट्रोड वह एक तो पोजिटिव होता है और एक क्या होता है नेगेटिव यानि जिंक कार्बन बोला तो पोजिटिव के अंदर आप लिख देना कार्बन क्या बोला कार्बन और नेगेटिव कौन सा ह होता है जिंक के जस्ते कीं सरे to be Jeste key फ्रेक किस्का काम करती हैं कारबन की चट है तोड़ना आप जिसका आपने you ूज किया था ठीक ना प्राले भी यूज किया होगा इलेक्ट रोड तो इलेक्ट्रोर प्र्योग होते हैं जो बरतन जो होता है वो किसका होता है कि वरतन किसका होता है ठीक है बरतन भी बना होता है कि इसके उपर देखो कि छड़ कह रहा हूं यार मैं भी यार जस्ते का बरतन जो है वो किसका काम करता है जस्ते का बरतन होता है इसके उपर देखना आप तोड़ोगे उसके उपर आपको जस्ते का बरतन मिलेगा उसके अंदर एक छड़ मिलेगी बीच के अंदर तो वो होता है ठीक है इलेक्ट्रो लाइट थोड़ा सा मुस्किल याद करना लेकिन असान के इस परकार से बनाएं इलेक्ट्रोलाइट कौन सा प्रियोग होता है इसमें तो इलेक्ट्रोलाइट इसके अंदर जो है गोल प्रियोग होता है मेगनीज डोयोकसाइड अनुपा पलस में कारबन पलस में अमोनियों कलोराइड और पलस में आपका जिंक कलोराइड जिंक कलोराइड ठीक ना दो लिख लेना यहां पर यह होता आपका दस अनुपात दस अनुपात दो अनुपात एक में से ठीका न मोस्ट इ्पोर्ट्नेट हो गया इस लिए आ możemy जाएगा इनका अनुपात क्या होता है कि इसका क्या है इन सभी का पेश्टम बना चीओ बना लेते को सब्सक्राइब लोगते जो काला काला ऑसके इंदर निकलेगा वह इतने चीजों से बना हुआ है मैगनी डोकसाइड कारबन सोडियम सुरी अमोनिया कलोराइड और जिंक क्लोराइड से मिलकर है बना होता है जी आंजी ओजी ओचाएड अब क्या हो गया रे कि इसका उप्योग और लिख लो भाई साब आपको इसका उप्योग नहीं पता है तो आपको जहर नहीं खाना चाहिए आपको त्यारी करनी चाहिए ना पढ़ना चाहिए क्योंकि चैर खाने से हो जाती है मोत और मोत हो जाती है तो फाइदा नहीं है टोर्च में अधिनी देर हाथ में रख्था था उसका क्या नाम था वही रिमोट में कि लो नो में कि लोने में तो ना दिवार घड़ी में केमरा में जांस आपको यह सेल नज्ए रवाता है उसके आनसुअ अपकोदार ने लिक सकते हो विसके फुदान लिक सकते हो कि को ठीक है शाहे देताने कैया जान लो काट काट लो इसको यह देखो टेffa यह बेलनाकारवरतन ले लू क्या है ना है बेलनाकारवरतन ले लेना है पांसे लाट है अचा साथ मेंमेदात काषिक आर बडी सेमेदा पॉजिटिव यहां एक मतलब आपको टोपीजी नजर आएगी जिसको पॉजिटिव सीरा होता ही एक छेड़ होती है किसकी कारबन की किसकी छेड़ है करबन की तो यह लिख लो है यहाँ पर तो इलेक्ट्रोलाइट बरा होता है उस चेल को तोड़ लेना खराब तोड़ के देख लेना आपको पता चल जाएगा इलेक्ट्रोलाइट जो पेश्ट के रूप में बरा होता है ठीक है यह जो है कारबन की छड़त है किसकी छड़त है कारबन की छड़त ली होती है और यह जो बरतन बना आफो और यह जस्देका होता था किसका जस्तिका जो बरतन क्या करता है बरतन ही के थोड़ का काम करता है बरतन किसका काम करता है के थोड़ का ठीक है यह चीज़े याद करने वसी सके अंदर यह कैप सी लगी होती है जो क्या है पोजिटिव का काम करती है दिखाऊंगे जार दोबारा दिखा दिखा देता है आपको मैं ऐखराब करवाओ वे तुम के मरे गाना यह देखो यह से लायर देखो तेखो सको द्यान से ठीक ना इसके लिखा है देखो आपको 1.5 वोल्ट जिंक कार्बन बेटरी लिखा है ना अपने इसको जिंक कार्बन बेटरी कहा जाता है ठीक है ना 1.5 वोल्ट का इमफ इसके उपर और क्या लिखा हुआ इस पर चेन नहीं से बना हुआ है लोंग लाइफ बेटरी है बहुत बढ़िया बात है और यह देखो यह जो है इधर वाला से देखो यहां पर लिखा हुआ पोजिटिव यह वाला पोजिटिव और यह पूरा पूरा उ आप area पास लेके आता हुआ अ यह देखो अब तो देरा और यह न 215 अधरा जो दिखाए दे रहा है यह क्या है यह कारबन अंदर और यह वाला नेगिटिव होता है जो जस्ते का बना होता है ठीक है अब तो हो जाएगा क्या क्या करना पड़ता है रहे आपको समझाने के लिए लेकिन आप प्यारे प्यारे मासूम कितने राज दुला रहे ठीक है न मा के आंखों के तारे हो भईया सरकारी नोकरी लगने वाली है आपकी सरकारी नोकरी का सपना देखने वाले आपका सपना पूरा होने वाला है देल्दी से जल्दी पड़ दीजिए ठीक है पड़ लीजिए वही है सपना हो जाएगा पूरा अगला सेल है मरकरी सेल मरकरी सेल मरकरी का मतलब होता है पारा ठीक है नहीं है कि मर्कृरी सेल जो होता है इसका इमफ कम होता है उससे छोटा जिसको बटन सेल भी कहते हैं क्या होता है बटन बटन वाला देखा अपने बटन बटन अरे सेल जो आपकी चोटी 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 होती है उसके अंदर प्रियोग होता है या आपकी वाच जो होती है जो वाच है उसके अंदर प्रियोग होता है ठीक है ना उसके अंदर प्रियोग होता है तो बटन सेल बटन की तरह करती का होता है इसका इमफ जो होता है न वह एक प्वंट तीन है कि मैं नीडियर हो गई बात जो इसका जो बरतन होता है ना आरा फू Question अपिए छोटी चोटी जो आपकी क्या होती है के घड़ी होती है हात में कलाई को बांधने वाली गड़ी देखाए अपने च्छोटा सा सेल देखाए आपने फिरियोकरते हैं तो उस सेल को क्या करते हैं बटन सेल कहते हैं वह कौन सा सेल होता है मरकरी सेल होता है जिसको बटन सेल भी कहा जाता है और यह बरतन जो होता है उपर जो आपको चमकता हुआ चांदी की तरह चमकता हुआ नजर आता है वह निकल चड़ा हुआ स्टील है कुछ भी निकल चड़ा हुआ क्या है स्टील है न और यह बरतन जो इलेक्ट्रोड जो होते हैं क्या होते हैं इसके अंदर अबस्त दो चार चीजे तो याद करने हैं आपको यार फिलक्ट्रोड क्या होते हैं इसके अंदर नेगिटिव जो टरमिनल है वो क्या किसका काम करता है और पॉजिटिव किसका काम करता है कि तो मैंने आपको पहले भी पताया था विज़िस के अंदर इलेक्ट्रो एक बात तो आपने कलियर करी लिए अब तक है जहां पर यूज हुआ है कि थोर्ड के रूप में वह क्या था जिंक था ठीक या था जिंक था और एनॉड के रूप में किसका ययोग हो गा तो एनॉड जो होगा वह बना होगा आपका स्टील का यानि जो बरतन है वो एनोड की तरह काम करेगा सिद्धी सपष्ट बात यह यह है ठीक है इसके अंदर जो इलेक्ट्रो लाइट कौन सा होता है पोटेसियम हाइड्रो ओकसाइड लिख लेना पोटेसियम हाइड्रो ओकसाइड यानि यह भी एक प्रकार का चारी असेल है ठीक है न बीद रुवक के रूप में इसके अंदर प्रियोग होता है कि विद रुवक के रूप में डी पोलराइजर पारा तो या प्रियोग होता है इसके अंदर प्रार तो तो यह थी करें मरकरी ओक्साइड प्राओं तो इसका प्रियोग होता है बना देंगा बटन बना दें क्या यह बटन होता है मालो यह निच्छे बटन होगा ठीक है यह जो आपका बरतन होगा इस प्रकार से और कि इस प्रकार से यह अंदर से होगा और इससे के उपर आपको एक टोपी सी नजर आती है ठीक है तो इसके अंदर तो बरा होता है ये क्या होता है जिंक होता है ये क्या होता है जिंक होता है ये किसकी तरह काम करता है नेगिटिव वाले की तरह है ये नीचे वाले के अंदर बरा होता है आपका एच जी ओ ठीक ना जो किसकी तरह काम करता है वी दुर्वक की तरह काम करता है ठीक ना और इसके अंदर आपका बरा होता है इलेक्ट्रो लाइट क्या बरा होता है इलेक्ट्रो लाइट देख लेना या वो पोटेशियम हाईड्रो अकसाइड ठीक ना यह जिंक हो गया और इदर वाला इसकी की तरह काम करता है पोजिटिव यानि यह बरतन जो है है वो किसकी तरह काम करता है पोजिटिव की तरह है और उपर वाला यह सीरा जो है यह एसे इसे निकला हुगा नज़र आएगा आपको इसे उपर तो यह काम करता है आपका जोड बना दिया इसको बोलते हैं सेपरेटर सेपरेटर आले तो यह अलग दलग करने वाला सेपरेटर बोलते हैं दोनों को अलग करके रखता है तो यह अपका परबू क्या बात है ये पढ़ना पढ़ता है जी क्या है नोकरी बहुत असाने है भाईया सरकारी नोकरी लगने के बाद जो मज़ा आएगा न वो ये सारी दुख दर्थ भूल जाओगे ये थोड़ी थोड़ी चीजे पढ़नी पढ़ेगी उसके साथ आप वीडियो को लाइ एक से कोमेंट हमारे को साइथ करते हैं बना वीडियो जा बना वीडियो जा बना वीडियो करते हैं जब एक कोमेंट एक कोमेंट आपका एक कोमेंट आपको हमको पांच मिनिट चार्ज कर देता है जितने ज्यादा कोमेंट करते उतने ज्यादा हम चार्ज हो जाते हैं तो य जिंक का था याद करना है चिंक का एनोड याद करना इसacts टील का बरतन कि तरह काम करता इंक कितना इतना है को अगला जो आपका सेल होने वाला है उसका नाम है बहुत ही प्यारा सा और बहुती राज-डुलारा सा आपकी तरह Silver Oxide Cell क्या होगा Silver Oxide Cell जिसका नाम होने वाला है ठीक है Same Cell कोई दिक्कत नहीं वो ही Button Cell है सिरफ इसकी जगह Mercury की जगह जो क्या भरा होता है इसके इंदर Silver ठीक है न Silver यानि चांदी बरी होती है महंगा Cell है Silver दिखाई दे रहा है कि यह Silver Oxide Cell Silver Oxide Cell सेम है यार कुछ भी परक नहीं है लगबगिस का EMF जो होता है वो होता है 1.5 वोल्ट ठीक है Electrolite जो है Potassium Hydro Oxide पिछे वाला यह है Electrode Positive Negative पोजिटिव नेगिटिव अनोड कैथोड अनोड बना होता है जिंक आपका बरतन यानि वो किसका होगा जी Steel का होगा और बरतन जो होता है वो होता है आपका Steel का और यह जिंक का यानि कैथोड जस्ते का भी है ठीक है वी दुरुवक यानि Deep Polarizer कि वी दुरुवक अपने पड़ा होगा तो यह अपने याद होगा Silver Oxide क्या प्रियोग होता है इसमें Silver Oxide का प्रियोग होता है इसलिए इसको Silver Oxide Cell कहते है बस इतना ही फरक है सेम वही है बटन सेल भी कहा जाता है इसको क्या कहा जाता है बटन सेल बटन सेल क्योंकि बटन की तरह यह वही है बस इसके अंदर थोड़ा इतना ही परके सिलीवर ऑक्साइड भरी बस ठीक ना वही सेम का सेम है अशन्य लगालो मालो कट लगालो यह इसा हो गया यह इसका यह सा इसका किसका काम करेगा आपको पताइए जैसा कि आप पहले से आप जानते हो थोड़ा चोटा चाहिए देन लेते हैं इसको तेट यह हो गया इसको मैंने काट लिया ठीक है यह काट लिया में और इसके नीचे जो है चोटी-चोटी पतली परत बनाने पड़ेगी मेरे को यह जो है इसका इसा जो है नीचे वाला इसा यानि यह जो कटा हुआ है यह होता है आपका A, G, O, G, R, G यानि सिल्वर ओक्साइट ठीक है दूसरी इसके इंदर एक परत बनी होती है इस परकार के आपको परत मिलेगी इसके नीचे बरतन के नीचे यह होता है potassium hydroxide ठीक है और यह बरतन का नीचे वाला इसा पोजिटीण की तरह काम करता है उपर वाला negative की काम करता है जो उसे एक से यदिए ओते हैं दला होता है च्विकल्ट है तुछ क्या व के डॉत होता है चिंग फालर आ होजा जाए का बस पतन वाला है बस मेंमबात आपको जो याद करनी है वो यही याद करनी है टाकर निया कि यहीं तो यह इत्व है बातन भूबस एक पॉइंट पाउंच वोल्ट का ओता के वच सूडियम आई डिरोग पो टेशिम ड्रोग साइड है नोड किसका बना होता है कि थोड किसका बना होता है अगला से लुपका चारीय सेल पड़ देना यार बस आज के लिए हमें श्यमा करें एलक लाइन सेल है ठीक है एलक लाइने सेल क्या होता है चार यह सेल क्या होता है बताओगे कुछ चारीय सेल क्या होता है केसे हर साथ में कुछ भी नहीं है यार उत्च भी तुनहीं बस इतना याद करना इम फैसकी जो होती है एक पांच वल्ट होती है पिछे वाले को हम झारी है बोल देते हैं बस बात इतनी ठीक है इल्र नाइटका प्रियोग किसमें इसमें क्या होताlist है ऐसली इसको उन plastic क्या प homeless इन थे सिंट्ट गचल करता है और आपका है जंक का इमक्रोड बना होता है वह ग्रीट में और इसके ये दूर्वक की रूंप में किसका प्रियोग होता यहीं करना वी दूर्वक के रूप में इसके अंदर मैगनीज डाई ओक्साइड का प्रियोग होता है किसका प्रियोग होता है मैगनीज डाई ओक्साइड के रूप में इसका प्रियोग होता है बस यह सेल थे आपके कौन कौन सेट सेल थे देख लो आप यह पहला सेल था तिक स्क्रेशन ले लिया अगर आप रिगना नोट्स बनाने की जरूत नहीं बढ़े आपको यह हो गया आपका लेक लांची सेल यह होगा सुस्क चल यह हो गया मर्करी सेल यह हो गया सिलवर ओक साइड इसल और यह चार यह सेल और यह आपा बनाते हैं अब लिष्ट ठीक ना लिष्ट बनाते हैं इनकी सबकी तेरा मेरा जो होना था वह गया कर दो कर दो कल दो की पार की थे पार झाल अब हम नाम लिखना शुरू करते हैं क्या नाम लिखेंजी इसके अंदर लिख लो आप उपर वाले में तो लिख लो सेल कौन सा है यह बताना है ठीक है इलेक्ट्रो लाइट बताना है यहां से याद करना इलेक्ट्रो लाइट बताना है आपको इसके अंदर आप कैथोड के बारे में बता देना इसमें आप एनोड के बारे में बता देना इसमें आप E-M-F के बारे में बता देना बस इतना याद कर लेना तो भी आपके लिए बहुत अच्छा हो जाएगा अब बताओ आप पहला सेल था वोल्टिक सेल हमने पड़ा वोल्टिक सेल दूसरा हमने पड़ा था डेनियल सेल याद है या भूल गए डेनी को डेनियल है सेल ठीक है तीसरा हमने पड़ा था लेंक लांची सेल लेंक लांची सेल उसके बाद हमने पड़ा था सुस्क सेल ठीक है उसके बाद हमने पड़ा था मरक्री सेल उसके बाद हमने पड़ा था सिल्वर ओकसाइड सेल उसके बाद हमने पढ़ाता छारीयों सेल सिद्धी की सिद्धी में लेके भी आ सकता था लिखने का क्या मतलब है इसका कोई मतलब होगा सिदथा सिद्धा कोपी पेश्ट करके लिए आता चलो यां बता देता यह यह होता है लेकिन दिमाग में वो चीजें गुसती है एलेक्ट्ट्रोलाइट इसके अंदर कौन सा प्रियोग होता है तो आपको जिसके अंदर तोबने sentences पोड़ाय था है कि टूँ एसो फॉर के अंदर कौ पर सल्फेट कि बताए तुक पर सल्फेट लेंख लाची में और इसके अंदर बहुत से बताए थे यार चोटा चोटा लिखों क्या एन एच फूर सी एल प्लस कार्बन प्लस प्लस क्या था वो नाम भूल गया है उसका मैं जिंक कलो राइड जिंक कलो राइड प्लस मेगनेज मरकरी के अंदर क्या था इन तिनों के अंदर भूल जाओ कुछ भी याद नहीं करना है बसको है क्या है प्रिक याद करेंगे इनकी था के थोड कुछ भी याद नहीं करना जिंक चिंख लिखते जाओ जिंकर लिखते जाओ याद होता जाय गारे जयसे-जैसे जिंक-जिंक लिखोगे सबका याद हो गया कैफोड इनोर में थोड़ा सा फरख है पहले दो में कोपर डालAI से ऑंके बाद कारबन-कारबन डाले देता हूँ पारा किसका काम करता है ठीक है इसके अंदर सिल्वर ओक के डायोकसाइड रूपक साइड राण चीक है और इसके अंदर आप फिर मोटू डाल ने वैसे अभी दुर्वक के रूप में काम करते हैं यह आप डाल सकते हो एम अफ कि होता है तो एक पॉइंट जीरो आठ होता है दूसरे का होता है एक पॉइंट एक तीसरे का होता है एक पॉइंट चार चार उसके बाद एक पॉइंट चार से लेकर एक पॉइंट पांच बताया था हमने उसके बाद हमने एक पॉइंट तीन पांच से लेकर एक पॉइंट चार पांच बताया था उसके बाद याद हो तो एक पॉइंट है पांच बताया था और उसके बाद आपको एक पॉइंट है पांच बताया था ठीक है ना मुझे तो याद हो गई है मैं तो भाई ठीक है अब इसको याद कैसे करें जी से कुछ याद किया जा सकता है जैसे डेनियल सेल कोपर डेनी क्या लेके आता है हर फीलुम में जाता है काप काड़ काप में लेका अजीर लैक लंक्का यानि लाच्च या याद गर Oklahoma जानते हो और याना वाले थेखा न तो लेंक लांचा यानि लांचा कौन लेके आएगा अमोनिया लिखो तो अमन आएगा उसमें देखो लांचा कौन लेके आएगा लांचा अमन लेके आएगा कौन लेके आएगा अमन लेके आएगा तो इससे याद हो जाएगा अमोनिया कलोराइड ठीक ना डेनी क्या लेके निया चुछ है तोकपस है सबस्पेटिल क्रोलाइ्टिस बाक सबस्क्ट तो सबस्क्राइब को उक्षाइड कर सकते और स्ल्वर से याद कर सकते हो चांदी कर दो तो बंदा मरता है थीमर जाता हिसलए तो ना मरता तयानि पोटेसियम सी आद करना पोटेसियम पटाका पठाका हो जाता वोगा तो पटेसियम हंस्थियम हड्रोकसइड मरने के बाद पटाका जैंक एशियैनű ह्मलaval सकता इसे आतठी है सरी है युथ oxy af Richter इसको को बहुत जादा प्रियोग किया जाता है याद करने वाली है कुछी चीज़ें याद करने वाली है जो में करवानी पड़ती है इसके आगे हम अगला लेक्षर दुईतिय एक्सेल का होगा जिसके मोस्ट इप्वोटेंट है यहां से बस इतनी बाते हैं याद कर लेना तो बताई यह उससे ज़्याद करने जुरूत नह घ्राइग एक जोनायगा तो एक की मह घारणटी दे सकता हूं इससे बाहर में खुशन नहीं आएगा इतना परक्षा लेस्क आ खिर कि ले जैनेरी पूर्चल दोली हो से च्षरेका लुकर भी कई बनाता रहता हूं आपना एक गांटएगा टाइनिक आर्गेट रहता है एक गंट की वीडियो में आपना मेरे को टाइम लगता है तरकार का मैरा टाइम बने पांस बने कितनी वीडियो बने इस प्रकार का मिरा टार्गेट रहता है तो आप अगली दिन देखोगे वीडियो की जाती एक साथ यह क्यों तो मैं ने वीडियो मिलेके तो कर रहा हूँ थोड़ी से कर Serkate R podcast कर रहे दा सरकारी नोकरी लागने का सपना आपका सकार हो सकता है क्यों हो सकता है अगर आप मेरे साथ पढ़ते हो तो ठीक है mcq चकर में paid course के चकर में रहने की कोई जरूरत नहीं है पूरा आपको पूरा सलेवस करवाएंगे देखा भी होगा आपने पूरा सलेवस करवाएंगे बस आपके स्पोर्ट किया सकता है वो धीरे धीरे आप बनाते रहिएगा जितने ज्यादा हो सके कोमेंट करो सेर करो लाइक करो ठीक है और पॉसीबल हुआ तो आपको पीडिया भी मिलेगी लेकिन उसके लिए आपको एक टार्गेट रहेगा ना तार्गेट तो होना चाहिए आप ज्यादा ज्यादा सेर करोगे बड़ी आविव आएंगे आपको सब पीडिया वीडिया दे देंगा आपको ठीक ना पीडिया बनाके देदेंगे थोड़ा सा मेरे को टाइम नहीं लग रहा बस ठीक है तो उसके चक्र में ड्यूटी थोड पहले बाव वीडियो देखिए फिर एक दूसरे से डिस्कस किजिए क्योंकि सारा दिन आपका ज्यादा तर क्या रहना चाहिए फोकस रहना चाहिए लेक्ट्रेकल की धोरी बढ़ने क्योंकि सतर नमबर मतलब सारा दिन ठीक ना बाकी चीज़े भी पढ़नी है वो भी मैं ब बाका करतेंगे देशनी टाम मिला ना तो आज के लिए फिर इतना ही जाहिन जाहिन भारत मिलते हैं के लिए वीडियो के साथ भुगवान आपका बला करें